माँ सबसे महान है। मासूम के लिए बिना हथियार बाघ से भिड़ गई माँ। मौत के जबड़े से निकाल लाई अपना लाल। इस माँ के लिए एक लाइक तो बनता ही है। मध्य प्रदेश के उमरिया ज़िले के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में एक माँ अपने पंद्रह महीने के मासूम बच्चे को बचाने के लिए बाघ से भिड़ गई। बाघ भले ही इस माँ से ताकत में कई गुना ज़्यादा रहा हो, मगर माँ की हिम्मत के सामने बाघ की एक न चली। बाघ ने अपनी ताकत से बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के रोहिनिया गाँव की इस महिला को करीब करीब दबोच ही लिया था, लेकिन इस माँ ने हार नहीं मानी। करीब पच्चीस मिनट तक ये माँ अपने मासूम के लिए बाघ से लड़ती रही। आखिरकार जीत एक माँ की हुई और इस माँ ने अपने मासूम बच्चे को मौत के मुँह से बचा लिया। इस घटना में माँ और बेटे दोनों जीवित तो बच गए हैं, लेकिन हमले के कारण दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। बाघ के हमले के कारण उसके नाखून महिला के शरीर में घुस गए, जिसकी वजह से उसकी हालत गंभीर है। महिला और बच्चे को प्राथमिक उपचार के लिए उचित इलाज के लिए उमरिया स्वास्थ्य केंद्र से जबलपुर में भेज दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ये महिला अपने गाँव रोहिनिया में अपने डेढ़ वर्षीय मासूम के साथ खेत की रखवाली कर रही थी। इसी बीच अचानक से एक बाघ आ गया और उसने बच्चे को दबोचने की कोशिश की। बच्चे पर बाघ का हमला होते देख माँ उसे बचाने के लिए बाघ के सामने कूद गई और बच्चे को गोद में उठा लिया। बाघ पीछे नहीं हटा और उसने फिर से दोनों पर हमला कर दिया। बिना किसी हथियार के भी निहत्थी माँ बाघ के सामने खड़ी रही। उसने शोर मचाना शुरू किया, जिस वजह से बाघ कुछ देर बाद वहाँ से चला गया। माँ ने बच्चे की जान तो बचा ली, मगर मासूम के सिर और माँ के पूरे शरीर में बाघ के पंजों से जख्म होने के कारण दोनों बुरी तरह से घायल हो गए। फ़िलहाल दोनों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो इस माँ के बारे में आप लोगों की क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही हमारे इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।